Hello student, welcome in CGPSC classroom. Bharat के भूगोल में हम देख रहे थे भारत का भौतिक विभाजन। उसी सीरीज को हम आगे बढ़ाते हैं और आज हम देखेंगे उत्तरी भारत का मैदान। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। और आप हमसे टेलीग्राम के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं उत्तरी भारत का मैदान। उत्तरी मैदान का विकास। तो इसमें सबसे पहले हम देख लेते हैं कि उत्तरी भारत के मैदान का जो निर्माण हुआ है वो कैसे हुआ है। वो हुआ है हिमालय के निर्माण के साथ ही साथ उत्तरी भारत के मैदान का भी निर्माण हुआ है। जो उत्तरी भारत के मैदान का जो निर्माण हुआ है वो मुख्यतः किसके द्वारा हुआ है? वो सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी और इनकी जो सहायक नदियां हैं उनके द्वारा लाए गए अवसादों के निक्षेपण से हुआ है। तो ये कहाँ पर देखे जाएंगे मोस्टली ये मैदान? सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों के एरिया में ही देखे जाएंगे मैदानी भाग को। इसमें मुख्यतः कौन सा मैदान आएगा? तो इसमें मुख्यतः आएगा गंगा और ब्रह्मपुत्र का मैदान आएगा। अब इनका vistaar देख लेते हैं। तो vistaar जो है, इसका vistaar रहेगा मैदान का पश्चिम में सिंधु नदी से लेके पूर्व में ब्रह्मपुत्र नदी तक फैला हुआ था। तो ये कैसा मैदान है? देखो ये एक समतल मैदान है, ठीक है, समतल मैदान है। यहाँ पे जो है उच्चावच मतलब ऊंची नीची जो एरिया रहता है ना वो क्या है, कम है। अगर ज्यादा ऊंचाई रहेगा तो वो पहाड़ या पर्वत कहला लेगा। इसलिए मैदानी इलाका जो रहता है उसमें ज्यादा ऊंचाई नहीं होती है, वो समतल होता है, ठीक है। अब देखो इसके लंबाई देख लेते हैं। तो लंबाई कैसे होगी, पूर्व से पश्चिम तक कितना लंबा है ये, 3200 किलोमीटर लंबा है पूर्व से पश्चिम तक। ये मैदान जो है यानी ब्रह्मपुत्र से लेके सिंधु नदी तक के लिए, तो इसकी लंबाई कितनी है, 3200 किलोमीटर लंबा है। चौड़ाई में कितना चौड़ा है ये, तो लगभग ये 150 से 300 किलोमीटर चौड़ा है, बहुत चौड़ा है। देखो 150 से 300 किलोमीटर तक क्या है इसकी चौड़ाई है। अब इसके देखते हैं समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है, तो समुद्र तल से लगभग 50 से 150 मीटर तक है इसकी ऊंचाई, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लंबाई भी देख लिया है, चौड़ाई भी देख लिया है और ऊंचाई भी देख लिया है। ऊंचाई मोस्टली जब भी देखा जाएगा कहाँ से देखा जाएगा, समुद्र तल से ही देखा जाता है।
अब मैदान की क्या यानी कि खास बात है, देखो उसकी उपयोगिता क्या है कि ये क्षेत्र क्या होगा, उपजाऊ होगा। उपजाऊ तो होना ही चाहिए, क्यों? क्योंकि यहाँ पे सारी नदियां बहती है, सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र। तो ये एरिया क्या रहेगा, बहुत ज्यादा उपजाऊ मिट्टी वाला रहेगा, उपयुक्त जलवायु रहेगी और यहाँ पे पर्याप्त जल आपूर्ति भी होगी। और कृषि कार्य के लिए क्या होगा, ये बहुत अच्छा होगा, विकास के लिए बहुत सहायक होता है कृषि कार्य के। अब देखो इस जो मैदानी इलाका है उनको उसकी ऊपर नीचे की जमीन के आधार पे और भौतिक लक्षणों के आधार पे कितने भागों में विभाजित कर दिया है। मुख्यतः बाबा, देखो बा ये है कितने भागों में विभाजित किया गया है इसको, देखो चार भागों में है। पहला है बाबर, दूसरा है tarai और तीसरा bangar और चौथा है khadar. तो इस जो चारों है इनको हम बारी बारी से देखेंगे। एक और एरिया होता है डेल्टाई, ठीक है। डेल्टाई एरिया जो है वो मुख्यतः ब्रह्मपुत्र जो है ना नदी जो है उसके पास के एरिया में देखने को मिलता है पश्चिम बंगाल में। वो एरिया क्या होता है, दलदली एरिया होता है। उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहले हम ये चारों को अच्छे से देख लेते हैं। bhabar, ठीक है। अब देखते हैं bhabar जो है वो कैसा होता है। अब bhabar का जो vistaar है वो कहाँ से कहाँ तक है? bhabar के मैदान जम्मू से असम तक शिवालिक के दक्षिण में स्थित है। देखो ये जो bhabar है और आगे जैसे हम tarai देखेंगे तो वो एरिया जो है वो पूरा ही यानी कि सिंधु से लेकर असम तक नहीं फैला है। कहीं कहीं पे ऐसा एरिया मिलेगा bhabar, कहीं पे मिलेगा tarai क्षेत्र, तो कहीं पे हमको मिलेगा khadar, कहीं पे bangar, ये सब जो है ना एक जैसा नहीं रहेगा, कहीं कहीं पर देखने को मिलते हैं। लेकिन ये एरिया जो है हमें पता रहना चाहिए। तो जम्मू से लेके असम तक ये कहाँ में मिलेगा, शिवालिक के दक्षिण में स्थित है। अब देखो सिंधु से तीस्ता तक इसको देखा जाता है। अब जम्मू से लेके असम तक हो रहा है, मतलब सिंधु नदी से लेके तीस्ता नदी तक इसको देखा जाता है, निरंतरता देखी जाती है। चौड़ाई कितनी है bhabar की? तो bhabar जो एरिया है उसकी चौड़ाई है आठ से लेके सोलह किलोमीटर चौड़ा है, ठीक है। यानी कि ये शिवालिक जो हिमालय की श्रेणी है उसके जस्ट नीचे में देखने को मिलती है, बहुत ज़्यादा ही देखने को मिलती है। यानी आठ से सोलह किलोमीटर चौड़ा क्या रहेगा, bhabar वाला एरिया रहेगा। और पूर्व में क्या होते जा रहा है, ये सकरा होते रहेगा और पश्चिम में चौड़ा होता है, ठीक। तो देखो ये मैंने एक बनाया है डायग्राम, आप एकदम क्लियर दिख रहा होगा आपको इसमें। जैसे कि आप समझ सकते हैं इससे बिल्कुल आसानी से कि यहाँ पर क्या है, देखो ये पहाड़ है। मोस्टली जो नदियाँ जो है हिमालय की वो कहाँ से निकलती है, पहाड़ों से ही निकलती है। तो सपोज ये नदी निकल रही है पहाड़ से, ठीक है, पहाड़ से ये नदी निकल रही है। इसके बाद देखो जो नदी है उसके ऊपर बहुत सारे कंकड़ पत्थर बजरी ये सब देखने को मिल रहे हैं।
तो ये जो एरिया होगा ना, इसी को बोला जाता है bhabar. ठीक है, आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ रहा होगा जिस प्रकार से डायग्राम बना है उसके हिसाब से। देखिए यहाँ पे लिखा भी है कि हिमालय से निकलने वाली नदियों के द्वारा लाए गए गाद जैसे पत्थर, कंकड़, बजरी आदि के जमाव से ही क्या होता है, bhabar क्षेत्र का निर्माण होता है। इस भूभाग में क्या होता है, छोटी नदियां जो रहती है वो अपने साथ क्या लेके आती है, कंकड़, पत्थर और बजरी का ढेर लेके आती है। अब जैसे ये ऊपर से जब बह रही है ना नदी, तो ये बहुत तेज बहाव में रहेगी, तो ऊपर से बहेगी तब कंकड़ पत्थर उतने यानी कि रुक रोक नहीं सकते इसके पानी को। लेकिन जब वो समतल एरिया में आ जाती है तब वही कंकड़ पत्थर जो रहते हैं ना उनका जमा होते जाता है, धीरे धीरे ये क्या होता है, एक बड़ा रूप ले लेते हैं पत्थर जो है। फिर उसके बाद क्या होता है कि जब नदी यहाँ से बहती है, जब वो मैदानी इलाकों से बहने लगती है तो इन कंकड़ पत्थरों के जमाव के कारण क्या होता है, पानी इसके नीचे क्या हो जाता है, छुप जाता है, यानी अदृश्य हो जाता है। लेकिन पानी रहता है इस एरिया में, लेकिन वो क्या होता है, नीचे चला जाता है पत्थरों के नीचे। ठीक, तो वही है कि कंकड़ बजरी ढेर के नीचे से प्रभावित होने के होने के कारण नदियां क्या हो जाती है, यहाँ पर अदृश्य हो जाती है। ठीक है, अब जो ऐसा एरिया रहेगा वहां पे कृषि संभव है क्या? नहीं हो सकती संभव। तो ये जो क्षेत्र है वो कृषि के लिए उपयुक्त नहीं होता है। ठीक है, तो bhabar क्षेत्र हमने देख लिया है। नेक्स्ट हम देखते हैं अब, अब है tarai. आ, देखो यहाँ पे क्या है कि tarai का vistaar कहाँ से कहाँ तक फैला गया है। bhabar क्षेत्र जो रहेगा ना उसके दक्षिण में रहेगा दलदली क्षेत्र। ठीक, bhabar क्षेत्र प्रदेश के ही दक्षिण में दलदली क्षेत्र रहेगा और यहाँ पे क्या होगा, वर्षा की अधिकता रहेगी, जिसकी वजह से क्या होता है, tarai का vistaar पश्चिम की अपेक्षा पूर्व में अधिक देखा गया है। सबसे ज्यादा बारिश कहाँ होती है? मोस्टली हमने देखा अपने इंडिया के उत्तरी पूर्व में चेरापूंजी, मासिनराम, इन जगहों पे ज्यादा बारिश होती है। तो जहाँ ज्यादा बारिश होगी वहीं पे क्या देखा जाएगा, tarai भूमि देखा जाएगा। ठीक है, तो tarai भूमि कहाँ पे मिलेगा, bhabar क्षेत्र के दक्षिण में रहेगा। इसकी चौड़ाई देखो bhabar क्षेत्र से ज्यादा है, 15 से 30 किलोमीटर चौड़ा है ये। tarai क्षेत्र कैसा रहेगा, अब वहाँ दलदली एरिया है, ज्यादा बारिश हो रही है तो वहाँ क्या रहेंगे, वहां पे देखो कहीं कहीं पे सूखा अगर है तो नम भी रहेगा। ठीक है, दिख तो सूखा रहेगा लेकिन वो थोड़े नमी वाला इलाका रहेगा और घने जंगल रहेंगे। यहाँ पर क्या होता है tarai क्षेत्र में कि बार, जो बारीक कंकड़ पत्थर, रेत, चिकनी मिट्टी ये सब रहते हैं। ठीक, और bhabar क्षेत्र में जो नदियां अदृश्य हो जाती है वो क्या होता है, tarai क्षेत्र में जाके वो पुनः ही दिखने लग जाती है।
देखिए आप यहाँ पे डायग्राम में देख रहे होंगे, ये देखो नदी निकली। अब ये हमारा क्या है, ये bhabar क्षेत्र हो गया, क्योंकि नदियाँ क्या है, कंकड़ पत्थरों के नीचे से बह रही है। लेकिन फिर क्या होता है, देखो कुछ बारिश जहाँ पर ज्यादा हो रही है वहां पे क्या होता है, जल स्तर फिर ऊपर उठने लगता है नदियों का। फिर नदियां जो है एकदम से पानी ज्यादा दिखने लगता है इनमें, दिख रहा है ना यहाँ पे, और कंकड़ पत्थर क्या हो जाते हैं, फिर वो नीचे बढ़ जाते हैं। तो ये देखो ये जो है पानी जो है कंकड़ पत्थरों से ऊपर बहता है, यानी जो नदियां यहाँ पे नहीं दिख रही थी वो आगे चल के वही दिखने लग जाती है। मतलब नदियां यहाँ पे विलुप्त हो गई, कंकड़ पत्थरों के नीचे से बह रहा है पानी, तो यहाँ पर क्या होगा, पत्थरों के ऊपर से बहने लग जाएगा पानी। तो यहाँ पे क्या होता है, जल की अधिकता होती है बारिश की वजह से। तो ऐसा एरिया कहाँ देखने को मिलता है, इंडिया के नॉर्थ ईस्ट साइड में देखने को मिलता है। ठीक, तो अब यहाँ पर क्या होता है, देखो इसकी उपयोगिता, यहाँ पे जो tarai की मिट्टी है वो क्या होती है, गाद भरी होती है, नाइट्रोजन और कार्बनिक पदार्थों से भरपूर होती है, लेकिन इसमें मुख्यतः क्या होता है, फास्फेट की कमी पाई जाती है। ठीक है, ये याद रखना है कि किसकी कमी पाई जाएगी, तो फास्फेट की कमी पाई जाएगी। देखो क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि tarai क्षेत्र में जो खेती की जाती है वो कौन से अनाजों की की जाती है, तो देखो यहाँ पे आ जाएगा गेहूं, चावल, मक्का, गन्ना, इन सब की खेती के लिए क्या है, ये उपयुक्त होती है tarai क्षेत्र, क्योंकि ये वेस्ट बंगाल के साइड में भी मिलता है ऐसा क्षेत्र, तो वहाँ पे क्या चावल की खेती ज्यादा होती है, क्योंकि उसमें वहां पर भी ऐसी एरिया रहेगा। ठीक, तो ये tarai आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट देखते हैं हम, अब है bangar. ठीक, bangar देखो इसमें क्या है, देखो मुख्य रूप से पंजाब और उत्तर प्रदेश के मैदानी भागों में देखने को मिलता है। ठीक है, ये एरिया कहाँ देखने को मिलेगा, पंजाब और उत्तर प्रदेश में। यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो उत्तरी मैदान के जो उच्च भूमि है वहां पर क्या होता है कि पुरानी जलोढ़ मिट्टी से निर्मित होता है, और पुरानी जलोढ़ मिट्टी के मैदानों को ही क्या कहा गया है, bangar. अब bangar से देखो कैसे यूज वर्ड लग रहा है, जैसे बंजर, बंजर वर्ड टाइप लग रहा है ये bangar. ठीक, तो बंजर भूमि में क्या होता है, कृषि होती है क्या, नहीं हो पाती है। तो लेकिन ये बंजर नहीं है। ठीक है, इसको सिर्फ एक ट्रिक के माध्यम से याद रखना है कि bangar और khadar इन दोनों में बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं बच्चे, इसलिए मैं बता रही हूँ कि अगर bangar आया तो उसको इस तरीके से याद रखना है, bangar से बंजर, बंजर एरिया में कृषि ज्यादा नहीं हो पाती है, ये याद रखना है। इसलिए इसको क्या कहा गया है, यह क्षेत्र कृषि कार्य के लिए कम उपयोगी होता है। कृषि होती है लेकिन ज्यादा कृषि नहीं हो पाती है अच्छे ढंग से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो ये नदी है, नदी जो है वो बह रही है, तो नदी जब बहती है वो अपने साथ क्या लेके आती है, मिट्टी, कंकड़ पत्थर लेके आती है। तो कुछ एरिया ऐसा होता है कि जो ऊपरी रहता है, ऊपर एरिया रहता है जहाँ पे कंकड़ पत्थर तो यानी कि बैठ जाएंगे और अच्छी मिट्टी जो रहेगी वो बह जाएगी नदियों के साथ, तो ये रेत रहेंगे और यहाँ पे देखो बड़े-बड़े मिट्टी के ढेर बन जाएंगे।
ऐसा एरिया रहता है उसको बांगर कहा जाता है। यहाँ पे क्या होता है, पुरानी मिट्टियों का जमा हो जाता है, जो क्या होता है, कंकड़ कंकड़ पत्थरों से युक्त रहती है मिट्टी, जो खेती के लिए उपयुक्त नहीं होती है। ठीक है, अब देखो इसके बारे में और देख लेते हैं। ये एरिया जो रहता है वो क्या रहता है, बाढ़ के मैदानों के ऊपर स्थित होता है ये एरिया। ठीक, और क्या होता है देखो, बांगर प्रदेश में अपक्षय के कारण क्या होता है कि भूमि के ऊपर की मुलायम मिट्टी तो नष्ट हो जाती है, क्योंकि क्या होता है यहाँ पे पानी से क्या होता है, बह जाती है मुलायम मिट्टियाँ। अब वहां पर क्या बचता है, कंकड़ पत्थर वाली जो रहती है ना वो मिट्टी बच जाती है, तो उसी को क्या बोलते हैं, कंकरीली भूमि मिलती है। तो ऐसी भूमि को अब क्या बोलेंगे यहाँ पे, भुड़ बोला जाता है। ठीक है, ये ऐसे जो भूमि रहेगी जहाँ सिर्फ कंकड़ पत्थर है, अच्छी मिट्टी नहीं है, तो ये क्या हो जाती है, बहुत पुरानी जलोढ़ मिट्टी हो जाती है ये। इसी को क्या बोला गया है, भुड़। अब देखो इस क्षेत्र में क्या है, दोमट मिट्टी पाई जाती है, जिसमें क्या होते हैं, कंकड़ होते हैं। दोमट मिट्टी में भी यानी कि खे, खेती किसानी तो करते हैं, लेकिन देखो क्या होता है, इसमें अच्छे अनाज वाली जो है ना वो नहीं हो पाती दोमट मिट्टी में। ठीक है, अब मुख्य रूप से ये कहाँ पे होगा, शुष्क क्षेत्रों में होगा। बांगर क्या होगा, नमकीन और क्षारीय छोटे पथों को प्रदर्शित करता है। अब इन्हें क्या कहा जाता है, इन, इन जो रास्ते रहेंगे उनको क्या कहा जाएगा, बांगर के उनको कहा जाता है रेह, कल्लर या भूर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इस भूमि को क्या कहा गया है, कंकरीली जो भूमि है उसको भुड़ कहा गया है, लेकिन वो जो एरिया है, जो क्षेत्र है, उनको क्या कहा गया है, रेह कल्लर, कंकड़ वाला जगह है इसलिए कल्लर, रेत वाली जगह इसलिए रेह। ठीक है, ऐसे याद रखना है, रेतीली जगह है थोड़ी तो इसलिए रेह, कंकड़ वाली है तो कल्लर, और क्या है, भूर के नाम से जाना जाता है। तो ये हमने देख लिया है बांगर। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। अब है khadar. ठीक है, khadar को कैसे याद रखेंगे, देखो खाद वाली चीजें, खाद जहाँ पे डलता है तो वहां क्या होता है, हरा भरा हो जाता है। तो उसी प्रकार यहाँ पे हम देख रहे हैं डायग्राम में, देखो हरा भरा दिख रहा है ना नदियों के आसपास। तो देखते हैं इसको, देखो यह उत्तरी मैदान के, उत्तरी भारत के मैदान की निचली भूमि है। ठीक है, वो क्या थी, उच्च भूमि थी। बांगर जो थी उच्च भूमि थी, वहां पे पानी टिकता नहीं था, सिर्फ कंकड़ कंकड़ पत्थर जो थे ना वो वाली मिट्टी रहती थी। अच्छी मुलायम मिट्टी तो क्या होती थी, बह जाती थी नीचे वाले एरिया में। तो नीचे वाला एरिया को ही क्या कहा गया है, khadar कहा गया है। तो जो निचला मैदान है वहां पे कौन सी मिट्टी मिलेगी, khadar टाइप की मिलेगी। ये मतलब मिट्टी का नाम नहीं है khadar, khadar जो है वो एरिया है, ठीक है, क्षेत्र को कहा गया है।
तो पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल में क्या होता है, इसका vistaar देखा गया है। ये क्या होता है, नदी की बाढ़ से जड़ों की एक नई परत का निर्माण होता है। जैसे ही बाढ़ आती है नदियों में तो वो अपने साथ मिट्टी लेके आती है, एक नई परत, यानी कि बार बार मिट्टी क्या होती है, उसकी परत दर परत चेंज होते रहती है बाढ़ की वजह से। तो ये इसको क्या कहा जाता है, नवीन जलोढ़ मिट्टी के नाम से जाना जाता है। तो इसी भूमि को क्या कहा गया है, khadar भूमि कहा गया है। इस प्रकार से क्या होता है, khadar भूमि का निर्माण होता है। अब इसकी उपयोगिता देख लेते हैं। khadar भूमि जो रहेगी वो क्या करेगी, मृदा को जल धारण करने की क्षमता अधिक रखती है। इसमें क्या होगा, मृदा को जल धारण अच्छे से हो पाएगा, जो उत्तरी मैदानी भाग को सबसे उपजाऊ बनाता है। अब क्या होता है, इस क्षेत्र में देखो कैसी कृषि हो रही है। यहाँ पर चावल, जूट, गेहूं, गन्ना, दलहन, तिलहन, ये सब क्या है, इस प्रकार की खेती होगी, क्योंकि यहाँ पे क्या है, मिट्टी बहुत ज्यादा उपजाऊ मिट्टी रहेगी। तो ये कृषि के लिए क्या है, बहुत ज्यादा उपयुक्त मिट्टी रहती है। ठीक है, तो नदियों के आसपास जो एरिया रहेगा ये बहुत ज्यादा हरा भरा रहता है। इनके द्वारा लाई गई मिट्टी सिर्फ इसी के आसपास नहीं रहेगी और बहुत ज्यादा एरियो में पाई जाती है। जब बाढ़ आती है ना तो बाढ़ में देखिए वो पूरा फैल जाता है, पूरे गांव में बाढ़ आ गई तो पूरे गांव में पानी पानी बह गया, लेकिन वो बाढ़ का जो पानी रहता है वो अपने साथ जो मिट्टी लाता है वो बहुत ज्यादा ही उपजाऊ यानी कि मिट्टी रहती है। ठीक, अब देखो जो अन्य इसके बारे में देख लेते हैं, इसमें क्या रहेगा, रेतीली और दोमट मिट्टी। इसमें भी मैं रेतीली और दोमट मिट्टी है, लेकिन इसकी जो है ना सोखने की क्षमता अधिक होगी और ये कैसी रहती है, अस्थिर मिट्टी रहती है, तभी तो इसको नवीन जलोढ़ मिट्टी कहा गया है। ये एक जगह पे नहीं टिकी रहती है मिट्टी, जब भी बार बार बाढ़ आ गई तो वो मिट्टी अपने यानी कि बह जाती है पानी के साथ, बहुत ही मुलायम मिट्टी रहती है ये। ठीक, तो ये एरिया कैसे रहेगा, बहुत ज्यादा ही हरा भरा रहता है, इसलिए इसको क्या कहा गया है, khadar एरिया। ठीक है, I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, बागर, tarai, khadar और bangar. ठीक है, अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट। अब देखो जो उत्तरी भारत का जो मैदान है उसको प्रादेशिक आधार पे कैसे भागों में बांटा गया है, चार भागों में बांटा गया है। मतलब अब ये मैदान जो है उनका नाम दे दिया गया है। अभी तक तो हमने देखा कि वहां पे किस टाइप के यानी कि भूमि प्राप्त होती है। अब यहाँ पे देखना है उन मैदानों को उनके राज्य के हिसाब से देखो बंटवारा हो गया। यहाँ पे पंजाब के एरिया, पंजाब और हरियाणा वाले एरिया को क्या कहा गया है, punjab ka maidaan. राजस्थान वाले एरिया को क्या कहा गया है, राजस्थान का मैदान। यानी यहाँ पर भी मिट्टियां पाई जाती है, लेकिन इनको अपना अपना मैदान का नाम दे दिया गया है। देखो ganga nadi जैसे इस पूरे एरिया में बह रही है तो इसको क्या नाम दे दिया गया है, गंगा का मैदान दे दिया गया है। और यहाँ पे क्या बहती है, ब्रह्मपुत्र नदी, तो इसलिए इस एरिया को क्या कहा गया है, bhahamputra ka maidan.
तो अब जो ये चारों मैदान हैं इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इनकी लोकेशन अच्छे से देख लीजिए। पंजाब का एरिया कहाँ, जो पंजाब का मैदान है वो कहाँ आएगा? पंजाब और हरियाणा में। इधर राजस्थान है, ठीक है। ये जो है इस साइड पश्चिम साइड में क्या आएगा? राजस्थान। फिर गंगा का मैदान आ गया, पूरा उत्तर भारत जो है ये जो है ना कवर कर रहा है उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, इसको कवर कर रहा है। और यहाँ पे पश्चिम बंगाल को भी। ब्रह्मपुत्र वाला एरिया देखो ये कहाँ पर है? ये असम में है, ठीक। तो अब इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। पंजाब का मैदान, इसे और क्या क्या कहा गया है? सिंधु और सतलज का मैदान भी कहा जाता है, ठीक। और क्या है देखो इसका नाम, सतलज यमुना विभाजक मैदान भी कहा जाता है इसको। अब देखो ये जो है इसका निर्माण कैसे हुआ है पंजाब के मैदान का। यहाँ पे सिंधु और उसकी सहायक नदियों, जैसे कौन कौन सी ये सहायक नदियां, चेनाब, झेलम, रावी, व्यास, सतलुज, इनके द्वारा मैदान का निर्माण किया गया है। ये मैदान का निर्माण किससे हुआ है? पंजाब के मैदान का निर्माण तो इन पांचों नदियों से हुआ है, तभी तो इसका नाम क्या पड़ा है? पंजाब। पंजाब का नाम पंजाब क्यों है? पंजाब क्योंकि वहां पे पांच जो है ना, पांच नदियों का संगम है, पांच नदियां बहती है, इसलिए उसे पंजाब कहा जाता है। और ये पांचों नदियां किसकी सहायक नदियां है? तो सिंधु की है। सिंधु तो जम्मू कश्मीर में बहती है, ठीक है। उसकी सहायक नदियां कौन सी है? ये झेलम, चेनाब, रावी, व्यास, सतलज, ये सब है। तो इसलिए इस एरिया को क्या कहा गया है? मैदान को दोआब भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि हर दो जो है ना नदियां, उनके बीच का जो क्षेत्र रहता है उसको क्या कहा जाता है? दोआब कहा जाता है, हर नदी के दो बीच के क्षेत्र को। तो यहाँ पर भी कितनी नदियां हैं? देखो पांच नदियां हैं। अब देखो इसका निर्माण कैसा हुआ वो देख लेते हैं। सिंधु और उसकी जो सहायक नदियां है उनके द्वारा हुआ है इसका निर्माण। अब इसकी भौगोलिक जो vistaar है वो देखते हैं। भारत और पाकिस्तान ये दोनों देश में है। क्यों है पाकिस्तान में? क्योंकि ये जो नदियां है वो कहाँ बहती है? पाकिस्तान में भी बहती है नदियां, ठीक है। तो भारत और पाकिस्तान दोनों देश में है, फैला हुआ है, क्योंकि पंजाब जो है वो पाकिस्तान में भी है, हमारे इंडिया के साथ साथ पाकिस्तान में भी पंजाब का एरिया है। और देखो पूर्वी सीमा में क्या बह रहा है इसके, देखो यमुना नदी, दक्षिणी में अरावली की पहाड़ियां पाई जाती है। पंजाब, हरियाणा और दिल्ली तक इसका vistaar है। क्षेत्रफल कितना है इसका? तो क्षेत्रफल जो है ये आएगा ये है अड़तीस हजार तीन सौ वर्ग मील, मतलब 99,200 वर्ग किलोमीटर के आसपास का क्या है इसका क्षेत्रफल है। बहुत लंबा एरिया है ये, एक लाख वर्ग किलोमीटर के लगभग हो गया ये, ठीक है। अब देखो इसके बारे में और क्या इंफॉर्मेशन है कि दक्षिण पूर्व के मुख्य उपोष्ण कटिबंध कटीले जंगल है। क्या होते हैं यहाँ पर? उपोष्ण कटिबंधीय कटीले जंगल पाए जाते हैं और साथ में ही शुष्क पर्णपाती वन भी पाए जाते हैं यहाँ पर। अधिकांश मैदानी क्षेत्र में क्या होता है? कृषि कार्य होता है। और ये एरिया किसके लिए प्रसिद्ध है? तो गेहूं के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। और कौन कौन से अनाज उगाए जाते हैं यहाँ पर? तो कपास, यानी अन्य कोई भी अनाज हो सकते हैं, कपास हो सकता है, गन्ना, तिलहन, उस, उन सब का क्या होता है यहाँ पे कृषि कार्य किया जाता है। तो ये punjab ka maidaan जो है कहाँ पर है हमने देख लिया, पंजाब, हरियाणा और दिल्ली क्षेत्र में, ठीक है। राजस्थान का मैदान, तो राजस्थान का मैदान कहाँ था? राजस्थान में था। इसका vistaar कहाँ से कहाँ तक है? तो पश्चिम में अरावली पर्वत से लेके भारत पाकिस्तान की सीमा तक है ये, ठीक। भारत पाकिस्तान की सीमा तक तो है, लेकिन कुछ कुछ एरिया में क्या है, थार मरुस्थल भी आ जाता है ये। ये पूरे एरिया में नहीं फैला है, अरावली के पर्वत से लेके भारत पाकिस्तान की सीमा तक तो है, लेकिन कुछ कुछ एरिया में क्या है, मरुस्थल एरिया भी आता है। और कहाँ पर है देखो ये पंजाब हरियाणा के मैदान से लेके गुजरात के मैदान तक है, दक्षिण में गुजरात के मैदान तक फैला हुआ है। अब इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन है कि राजस्थान के जो मैदान है वो खनिज तेल, जिप्सम, नमक के भंडार की दृष्टि से क्या है, भारत का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है, यानी बहुत ज़्यादा उपयोगिता है इस मैदान की। यहाँ पे कृषि हेतु क्या है, जल संसाधन के लिए इंदिरा गांधी नहर का विकास किया गया है। कहाँ पर? राजस्थान के मैदान में। और क्या है यहाँ इस मैदान में क्या देखने को मिलता है? तो सांभर झील। ये क्या है? सांभर झील जो है वो भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। इस एरिया में क्या है और देखो इस मैदान में कि लूनी जो नदी है, लूनी इस मैदान की प्रमुख नदी है जो कच्छ के रण में जाके क्या हो जाती है, विलुप्त हो जाती है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी नदी है, ठीक है। लूनी नदी निकलती तो अरावली पर्वत से है, लेकिन ये विलुप्त कहाँ हो जाती है? तो ये कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है ये, ठीक। अब है गंगा का मैदान। तो गंगा के मैदान का निर्माण कैसे हुआ है? हिमालय में उत्पन्न होने वाली नदियां जैसे गंगा अपनी सहायक नदियों के साथ इस मैदान में बड़ी मात्रा में क्या लाती है, जड़ों और मिट्टी लाती है और क्या करती है, उसका जमा कर देती है। तो नदियां और सहायक नदियां ये सब मिलकर ही क्या करती है, मिट्टी का यहाँ पर निर्माण करती है। नई नई मिट्टियां यही तो लाती है, नदियों के द्वारा ही नई नई मिट्टियों का जो है इधर से उधर आवागमन होते रहता है। तो ये बड़ी मात्रा में क्या लेके आती है? जलोढ़ मिट्टी। तो जलोढ़ मिट्टी कहाँ पाई जाती है? मोस्टली वहां पर जहाँ पे नदियां बहती है, ठीक। तो ये जलोढ़ मिट्टी लेके आती है और वहां पे जमाव करती है। तो उसी से क्या, किसका निर्माण हुआ है? उससे निर्माण हुआ है गंगा के मैदान का। अब इसका vistaar देख लेते हैं। तो vistaar मिलेगा इसका दिल्ली से लेके कलकत्ता तक। ये भारत का क्या है? सबसे विशाल मैदान है। इसका क्षेत्रफल भी बहुत ज्यादा है, सबसे बड़ा है गंगा का मैदान, क्योंकि ganga nadi तो बहुत सारे राज्यों से होके गुजरती है ना, तो वो जहां जहां से होके गुजरती है वहां वहां उसका मैदान हो जाता है। जैसे देखो उत्तरी राज्य कहाँ कहाँ पे, ये हरियाणा का भी कुछ एरिया आएगा, दिल्ली, यूपी, बिहार और पूर्व में क्या है, झारखंड और पश्चिम बंगाल के हिस्से में भी गंगा का मैदान देखा जाता है। इसके बारे में और इंफॉर्मेशन देखते हैं। तो गंगा और ब्रह्मपुत्र का डेल्टा जो है, ठीक है, उसे क्या कहा गया है? विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कहा गया है। और वो किसके अंतर्गत आता है? तो गंगा के मैदान के अंतर्गत ही आएगा। अब देखो जो तटीय डेल्टा है वो क्या है, इसका बड़ा हिस्सा कहाँ पे सुरक्षित है? तो ये सुंदरवन नामक ज्वारी जंगलों द्वारा सुरक्षित है। तो जहाँ सुंदरवन है ना, सुंदरवन जो बहुत बड़ा फेमस है, ये ये डेल्टा वाली जो एरिया है वहां पाया जाता है, ठीक है। तो ये सुंदरवन में बहुत बड़ा डेल्टा बनता है। तो सुंदरवन में क्या देखा जाता है? दुनिया के सबसे बड़े मैंग्रोव दलदल है। ये क्वेश्चन पूछा गया था पीएससी में कि जो मैंग्रोव दलदल है वो कहाँ देखे जाते हैं, तो बहुत ज्यादा लोग कंफ्यूज थे, ऑप्शन ही कुछ ऐसा था। तो अब याद रखना कि जहां पर भी मैंग्रोव दलदल, ठीक है, या मैंग्रोव प्रजाति के जो रहते हैं ना, कहाँ पाए जाते हैं वनस्पति, तो कहाँ पाए जाएंगे वो? सुंदरवन में, ठीक। जिसका नामकरण क्यों हुआ है? क्योंकि यहाँ पे सुंदरी नामक वृक्ष प्राप्त हुआ है, वृक्ष मिलते हैं यहाँ पर, तो सुंदरी नामक वृक्ष के नाम पर ही सुंदरवन पड़ा है। ये एरिया कैसा है? दलदली भूमि है, ठीक है। तो दलदली भूमि में बहुत ज्यादा बढ़ता है ये। ये मैंग्रोव मैंग्रोव एरिया क्या रहता है कि इसमें जड़ें जो है ना बहुत ऊपर तक आ जाती है, नीचे तो रहती है जड़ें, लेकिन जो जड़ें जो है ना वो पेड़ों के ऊपर तक आ जाती है, यानी तनों तक पहुंच जाती है जड़ें। तो उन्हीं को क्या कहा जाता है? मैंग्रोव एरिया, क्योंकि ये कैसा होता है? दलदली क्षेत्र होती है, इसलिए यहाँ पर ये बहुत ज्यादा फैल जाता है। अब जो गंगा का मैदान है उसको भी कितने भागों में बांटा गया है? तो तीन भागों में बांटा गया है गंगा के मैदान को भी। इसमें देख लेते हैं, जैसे उत्तरी गंगा का मैदान, मध्य गंगा का मैदान और निम्न गंगा का मैदान।
तो देखो ये उत्तरी है या ऊपरी गंगा का मैदान कहा जाता है इसको। इसके अंतर्गत क्या होता है कि गंगा और यमुना, गंगा यमुना दो नदियां हैं, तो दोनों के बीच का जो क्षेत्र है उसको क्या कहा जाएगा? दोआब। यानी दो नदियों के बीच के क्षेत्र को क्या कहा जाता है? दोआब कहा जाता है। तो यहाँ पे कौन सी नदियां है? गंगा और यमुना दोआब, ऐसा कहा जाएगा। ठीक है, जब भी दो नदियों का नाम लिया गया और दोआब जोड़ा गया मतलब उनके बीच का एरिया होगा। तो ये एरिया क्या कर रहा है, देखो इसमें कौन सा मैदान शामिल होगा? अवध का मैदान शामिल है। इसका विस्तार है जो हम देखते हैं हरिद्वार से लेके दिल्ली से कहाँ तक है ये? इलाहाबाद तक रहता है। हरिद्वार और दिल्ली से लेके इलाहाबाद तक उत्तरी गंगा का मैदान फैला हुआ है। औसत ऊंचाई कितनी है? 100 से लेके 300 मीटर तक है इसकी औसत ऊंचाई। सबसे ज्यादा ऊपरी है, मतलब उत्तर में है ये, ऊपरी रहेगा ये। तो यहाँ पे जो देखो ऊंचाई सबसे ज्यादा है, ये सबसे ज्यादा कहाँ है? ये देखो 100 से लेके 300, फिर मध्य में कितना है? 50 से लेके 100, ठीक। और सबसे नीचे निम्न वाले में क्या है? 0 से लेके 50 तक। तो सबसे नीचे में आएगा 0 से 50 तक, फिर 50 से 100 में मध्य गंगा का मैदान और ऊपरी गंगा का मैदान में क्या आएगा? 100 से लेके 300 तक। अब यहाँ देखो प्रमुख प्रमुख नदियां कौन कौन सी है, तो यहाँ की नदियां होगी यमुना, शारदा, गोमती, घाघरा और रामगंगा। तो कुछ कुछ नदियां जो है वो कहाँ से निकलती है? कुछ नदियां नेपाल से भी निकलती है, कुछ उत्तराखंड से निकलती है। तो उत्तराखंड और नेपाल से जिनका उद्गम हुआ है वो नदियां कहाँ पे मिलेगी? उत्तरी गंगा के मैदान में मिलेगी। ठीक है, अब मध्य गंगा के मैदान में कहाँ से कहाँ तक आएगा? देखो इलाहाबाद से लेके राजमहल की पहाड़ी तक इसका विस्तार आएगा। ठीक है, और इसकी औसत ऊंचाई तो हमने देख ही ली थी, 50 से लेके 100 मीटर तक है। अब इसमें जो मुख्य नदियां है वो कौन सी है? यमुना भी आके बहेगी यहाँ पर, यमुना है, शारदा है, गंडक, घाघरा, कोसी, सरयू। ठीक है, अब देखो इसमें और कोई दो तीन नदियां एक्स्ट्रा जुड़ गई है। तो ये सब एरिया कहाँ, यानी कि बाकी नदियां जो रहती है ना, देखो जैसे गोमती घाघरा आप सोच रहे हो वो यहाँ क्यों नहीं आ रही है, क्योंकि ये क्या होती है, ये सब मिल जाती है दूसरी बड़ी नदियों में, या तो इसमें मिल जाती है, ये किसमें, गंगा में मिल जाती है। ठीक, अब फिर बाकी आगे की जो नदियां है वो देखेंगे हम। देखो ये जो नदियां है घाघरा, घाघरा तो देख लिए थे यहाँ पर भी, गंडक, कोसी और सरयू, ये जो है वो आगे जाके मिलती है गंगा से। तो ये क्या किसमें आ जाएगा, मध्य गंगा के मैदान में शामिल होगी ये नदियां। मध्य गंगा का मैदान जो है वो बाढ़ से सर्वाधिक प्रभावित रहती है। ठीक है, तो किस कौन से एरिया में आता है, बिहार एरिया में आ जाता है, यूपी में आता है। तो कोसी जो है मोस्टली कहाँ बहती है, बिहार में बहती है। तो इसलिए क्या होता है, देखो जो मध्य गंगा का मैदान है उसमें क्या पाई जाती है, गोखुर झील पाई जाती है। गोखुर झील बहुत अधिक मात्रा में पाई जाती है क्योंकि इस भाग में नदियां कैसी होती है, विसर्प के रूप में, यानी सांप के जैसी बहती है नदियां।
देखो नदियां कैसे बहेगी, ऐसे बहती है यहाँ पर। तो इससे क्या होता है, ये ये गोखुर झील का निर्माण हो जाता है। कैसे, जैसे यहाँ बही तो ये एरिया है यहाँ पर झील का निर्माण हो गया, जैसे यहाँ पर झील का निर्माण कर दी वो, तो ये क्या होता है, गोखुर झील जो है वो बन जाती है। ठीक है, तो इसलिए क्या होता है, जो कोसी है उसको क्या बोलते हैं, क्या कहा जाता है, बिहार का शोक कहा जाता है कोसी नदी को, क्योंकि वो बार बार ऐसी ही मुड़ मुड़ के जाती है तो कहीं ना कहीं क्या होता है, बाढ़ आ जाती है। इसकी वजह से बार बार ये नदियाँ जो अपना मार्ग बदलती है ना, इसी वजह से। ठीक, तो ये नदियाँ क्या होती है, विसर्प के रूप में बहती है। किस एरिया में तो सबसे ज्यादा होता है, तो ऐसा मध्य गंगा के मैदान में होता है। अब देखते हैं निम्न गंगा का मैदान ये कहाँ से कहाँ तक फैला है, तो ये है राजमहल की पहाड़ी से लेके फरक्का बैराज तक। ठीक, इसकी औसत ऊंचाई कितनी है, जीरो से लेके पचास मीटर तक। अब यहाँ देखो, यहाँ प्रमुख नदियां क्या है, कोसी, दामोदर और हुगली। तो ये कौन से एरिया में आ जाएगा, फरक्का बैराज आ गया, मतलब ये पश्चिम बंगाल में आ जाएगा। पश्चिम बंगाल की प्रमुख नदियां भी आ गई यहाँ पर, ये तो बिहार में भी बहती है, पश्चिम बंगाल में भी बहेगी। दामोदर, दामोदर नदी को क्या कहा जाता है, बंगाल का शोक कहा जाता है। जैसे कोसी को बिहार का, वैसे दामोदर को बंगाल का कहा जाता है, क्योंकि इसकी वजह से भी बंगाल में बहुत ज्यादा बाढ़ आ जाती है। ठीक है, इस नदी में बाढ़ आती है ना तो बर्बाद हो जाता है बंगाल। हुगली नदी भी यहीं पर है बंगाल में। और क्या है यहाँ पर देखो, यहाँ छोटा नागपुर का पठार और सुंदरवन इसी के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, इसके अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे हमने अच्छे से देख लिया है गंगा के तीनों मैदान के बारे में, कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है। पहला दिल्ली से इलाहाबाद है, फिर इलाहाबाद से राजमहल, फिर राजमहल से फरक्का बैराज। इनकी ऊंचाई भी देख लिया और यहाँ पे प्रमुख नदियों के बारे में भी देख लिया है। अब हम देखेंगे ब्रह्मपुत्र का मैदान। ठीक है, तो जैसे नाम से ही स्पष्ट है कि ये कहाँ पर होगा, तो ये होगा ब्रह्मपुत्र घाटी यानी ब्रह्मपुत्र नदी के पास का एरिया। तो इसे क्या कहा गया है, ब्रह्मपुत्र घाटी कहा गया है, असम घाटी कहा गया है, असम का मैदान कहा गया है, यानी इतने सारे नाम से इसको जाना जाता है। क्योंकि ब्रह्मपुत्र घाटी का अधिकांश हिस्सा कहाँ पर है, असम में है, इसलिए इसको असम घाटी या असम मैदान के नाम से भी जाना जाता है। इसका vistaar देख लेते हैं। ये जो है पश्चिमी सीमा भारत और बंगाल सीमा के साथ साथ निचले गंगा के मैदान की सीमा से बनते हैं। हमने निम्न गंगा का मैदान देखा था तो उसी से जुड़ा हुआ रहता है ब्रह्मपुत्र का मैदान भी। ठीक है, इसकी पूर्वी सीमा में क्या है, पूर्वांचल की पहाड़ियां है। ठीक, पूर्वी सीमा में क्या रहेंगे, पूर्वांचल की पहाड़ियां। हमने जो पूर्वांचल की पहाड़ियां पढ़ाई थी उसमें याद होगा आपको कौन कौन सी पहाड़ियां थी पूर्वांचल की।
ब्रह्मपुत्र और इसकी जो सहायक नदियां है, इससे क्या होता है, इसके निक्षेपों से ही क्या होता है, यहाँ पे ये मैदान विकसित होता है, उसी का निर्माण हो रहा है, ठीक है। यानी जब भी हमने देखा है, जैसे गंगा का मैदान हमने देखा था तो उसमें किसके द्वारा बन रहा था, ganga nadi और उनकी सहायक नदियों के द्वारा। तो यहाँ पर भी जो ब्रह्मपुत्र का मैदान बनेगा वो किसके द्वारा बनेगा, ब्रह्मपुत्र नदी और उनकी सहायक नदियों के द्वारा लाए गए जो रहते हैं ना गाद मिट्टी, उनके द्वारा विकसित होता है। इस मैदान का जो सामान्य ढाल है वो कहाँ पर होगा, दक्षिण पश्चिम की ओर बंगाल की खाड़ी की तरफ होगा इसका। अब जैसे ढाल, जो ढाल प्रवणता के कम होने के कारण क्या होगा, ये क्षेत्र में क्या होता है, कई द्वीप बन जाते हैं, ठीक है। ढाल जैसे हो रहा है तो वहां पे क्या बन रहे हैं, द्वीप बन रहे हैं। जैसे क्या होता है कि नदी ऐसे बह रही है, ठीक है, नदी यहाँ पे जो है बह रही है, फिर क्या होता है, ये कुछ देर में ऐसे फैल गई, यहाँ पर इधर जाके ऐसे फैल गई, फिर वो वहां आगे चल के क्या होती है, फिर मिल जाती है, आगे चल के फिर मिल गई नदी। तो बीच का जो एरिया रहता है ना, ये ये कभी कभी क्या बन जाता है, द्वीप बन जाता है, ठीक। जब हम नदियों का पढ़ेंगे तो और अच्छे से vistaar से देखेंगे। तो ये क्या होता है, यहाँ पे जो सम, ये क्या है, ये मैदानी इलाका हो गया या पहाड़ी इलाका टाइप का हो जाता है। तो इसी को क्या कहते हैं, द्वीप। तो ये नदी द्वीप बन जाता है। जैसे समुद्र में द्वीप होते हैं ना, वैसे नदी में द्वीप है ये। तो ब्रह्मपुत्र नदी पे जो द्वीप बना है इसको क्या कहा जाता है, माजुली द्वीप। तो इसकी खासियत क्या है माजुली द्वीप की, ये विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है, ठीक है। ये नदी जो है ना, ये बहुत बड़ी नदी है, बहुत, तो यानी कि इसमें जो द्वीप बनेगा वो छोटा नहीं है, वो सबसे बड़ा है, वो भी किसका, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। यह मैदान जो है वो क्या है, बहुत ज्यादा उपजाऊ है, ठीक। यह मैदान क्या है, भारत का सबसे उपजाऊ मैदान है। और यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, मुख्यतः चावल और पटसन की खेती देखने को मिलती है। अब जो ब्रह्मपुत्र का मैदान जो है उसमें जो है सहायक नदियां वो कैसी होती है, सहायक नदियों के द्वारा निर्मित शंकुओं के निर्माण से प्रवाह मार्ग अवरुद्ध हो जाने के कारण क्या होगा, यहाँ पर गोखुर झील, बील, दलदल और tarai क्षेत्र बन जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या बनेगा, गोखुर झील बनेगी। जैसे गंगा के मैदान में बन रही थी, मध्य गंगा के मैदान में बन रहा था ना गोखुर झील, वैसे ही यहाँ पर भी गोखुर झील मिलती है। क्योंकि नदियों का प्रवाह कैसे रहता है, बहुत तेज रहता है ना नदियों का प्रवाह। जब इनसे सहायक नदियां मिलेगी तो और तेज हो जाता है इनका प्रवाह। तो वो जैसे जैसे क्या होती है, अपना रास्ता ढूंढने के लिए देखो रास्ता बनाती है वो, आड़ा तिरछा बह बह के क्या करती है नदियां, रास्ता बनाती है। नदियों में इतना पानी रहता है कि वो बड़े बड़े पहाड़ों तक को हिला के ना अपना रास्ता बना लेती है, ठीक।
तो नदियाँ यहाँ पर अपना रास्ता बना के क्या क्या कर देती है, गोखरू झील बना लेती है। और इसी एरिया में क्या पाई जाता है, दलदल भूमि भी पाई जाती है, ठीक है, दलदल भूमि भी पाई जाती है। तो इसलिए यहाँ पर जो है मैदान कैसे होंगे, बहुत ज्यादा उपजाऊ होंगे। और किस लिए फेमस रहेंगे, चावल और पटसन की खेती के लिए। तो देखो हमने मैदान भी आज कवर कर लिया उत्तर भारत के मैदान को। आई होप आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। आपने अगर भूगोल के और वीडियो नहीं देखे होंगे तो आप ग्रुप में यानी कि चैनल जो है हमारा उसमें जाके देख सकते हैं, आपको बहुत इजीली समझ में आ जाएंगे। ट्रिक वाइज भी मैंने पढ़ाया है। तो आज हमने देख लिया है उत्तरी भारत का मैदान। नेक्स्ट लेक्चर में हम किसी नए टॉपिक के साथ रहेंगे, तो आप हमसे जुड़े रहिए और इसके क्वेश्चन आंसर भी हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना ना भूलें। Okay, thank you student.